नमस्कार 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 दोस्तों। यूरोपियन क्लब कप टूर्नामेंट में भारत के विदित गुजराती का शानदार प्रदर्शन लगातार जारी है और कल विदित ने एक और बड़ी जीत हासिल की। उन्होंने जो है रिचर्ड रापोर्ट को पराजित किया, जो कि वर्ल्ड रैंकिंग के टॉप टेन में आते हैं। और बड़ी बात यह है कि इस प्रदर्शन के साथ जो है विदित भी अपनी रैंकिंग में जो है छलांग लगाते हुए वापस वहाँ पहुँच गए हैं जहाँ पे वो हुआ करते थे। फिलहाल अगर अब ये लाइव रैंकिंग आपको बता सकती है कि आनंद जी की रेटिंग सत्ताईस सौ पचास है। आनंद जी को कल हरिकृष्णा ने हराया है, वो वीडियो भी मैं अपलोड करूंगा। गुकेश सत्ताईस सौ अट्ठाईस, अर्जुन सत्ताईस सौ अट्ठाईस के आसपास है और विदित सत्ताईस सौ पच्चीस पर पहुंच गए हैं। तो ये एक बहुत ज़बरदस्त कमबैक है विदित गुजराती का और अनुभव भी आपको दिखाएगा इस मुकाबले में किस तरह से वो शतरंज खेल रहे हैं। हमने कल भी उनका मुकाबला देखा था और वो अपनी स्ट्रेंथ के हिसाब से चेस खेल रहे हैं और जिस तरह से एक छोटे से एडवांटेज को पिछले कुछ मुकाबलों से विदित कन्वर्ट कर रहे हैं, ये विदित में एक वो चीज़ है जो कि मिसिंग चल रही थी बहुत टाइम से और मुझे लगता है कि अगर ये विदित पूरा करते हैं तो डेफिनेटली विदित जो है वापस उस दिशा में बढ़ेंगे जिस दिशा में हम सोचा करते थे सत्ताईस सौ पचास की तरफ। आइए देखते हैं क्या कुछ हुआ इस मुकाबले में। एक बार फिर से देखिए ओपनिंग क्या हुई, E four, E five, knight F three, knight C six, यहाँ पर राइलोपिच खेला गया। बट विदित ने यहाँ पे जो लाइन चुनी वो चुनी यहाँ पर उन्होंने नाइट एफ सिक्स बजाय नॉर्मल हम यहाँ पर ए सिक्स हमने सबसे ज़्यादा देखा है और यहाँ पर विदित चुनते हैं नाइट एफ सिक्स। अब मैं इसमें आपको डिफरेंस एक बताता हूँ कि आप जैसे डिफरेंस क्या है। अगर आप ए सिक्स के गेम डाटाबेस में ढूंढने जाएंगे तो आपको करीबन तीन लाख इकहत्तर हज़ार सात सौ छियानवे गेम मिलेंगे जब तक मैं ये गेम रिकॉर्ड कर रहा हूँ। और अगर आप नाइट एफ सिक्स वेरिएशन की तरफ जाते हैं तो आपको सेवेंटी वन थाउजेंड गेम मिलेंगे। तो आपको समझ में आएगा कि ये वेरिएशन जो है थोड़ा कम खेला जाता है। ओके, इसमें आपने ए सिक्स करके बिशप से कोई सवाल अभी पूछा नहीं है। कासल किया यहाँ पर, so now knight into E four, D four, तो नाइट डी सिक्स, बिशप पर attack, bishop into C six, D into C six, one into E five, knight F five, queen D eight, king D eight, knight C three, bishop E seven. अब मैं पहले इस पोजीशन पर बात करते हैं। हम देख रहे हैं कि विदित पिछले कुछ मुकाबलों से जो है गेम को उस वेरिएशन एंडगेम की तरफ लेके जाते हैं और फिर एंडगेम में अपोनेंट को आउटप्लेट कर रहे हैं। ये अपने आप में एक बड़ी काबिलियत है क्योंकि हर कोई जो है वो ऐसा नहीं कर सकता है। इस पोजीशन तक आते आते भी गेम खेले गए हैं, काफ़ी गेम है, नौ हज़ार सात सौ गेम है इसके ऊपर। लेकिन जैसे ही विदित यहाँ पे बिशप ई सेवन खेलते हैं, डाटाबेस में आपको सिर्फ तीन सौ चौंसठ गेम मिलेंगे। बिशप ई सेवन बहुत कम खेला गया है। यहाँ पर जो लाइनें ज़्यादा खेली गई हैं, king E eight, bishop D seven, H six, ये ज़्यादा खेला गया है। तो बिशप ई सेवन जो है वो इतना ज़्यादा जो है वो खेला नहीं गया, लेकिन मैच हुए हैं। तो यहाँ पर रुक डी वन चेक आता है, विदित खेलते हैं king E eight, bishop G five, bishop into G five, knight into G five, H six, so knight जाता है ई फोर पर और अब विदित यहाँ पे खेलते हैं जी फाइव। अच्छा, जैसे ही विदित जी फाइव खेलते हैं, अब अगर आप डाटाबेस में जाएंगे तो सिर्फ चार गेम खेले गए इससे पहले। और एक खास गेम है जिसके बारे में मुझे लगता है कि डेफिनेटली विदित के जहन में वो गेम रहा होगा, वो है एम वी एल वर्सेस इलेजिनोव, मतलब दो सत्ताईस सौ के प्लेयर के बीच के बीच में वो मैच हुआ है। 2015 में वो मैच खेला गया है। और ये जो जी फाइव मूव है इसका पर्पस क्या है, इस पर बातचीत करेंगे, ठीक है। अब यहाँ पर जो एंडगेम आने वाला है खासतौर पे उस पर भी डिस्कस करना बहुत ज़रूरी है। अब यहाँ पे देखिए तो वाइट के पास यहाँ पे तीन पॉन है, जबकि ब्लैक के पास बोर्ड के इस हिस्से में जो है वो चार पॉन है। मतलब अगर क्वीन साइड के हिस्से की बात करें तो विदित वहाँ पे एक पॉन अप है। अगर हम बात करते हैं बोर्ड में इस हिस्से की, खासतौर पे किंग साइड की बात करें तो यहाँ पे तीन पॉन इनके पास हैं, तीन पॉन विदित के पास हैं, जबकि सेंटर के हिस्से पे जो है एक पॉन एक्स्ट्रा जो है वो यहाँ पर रिचर्ड रापोर्ट के पास है। लेकिन ये जो एक्स्ट्रा पॉन है, क्या ये परेशान कर सकता है ब्लैक को ज़्यादा? एक्चुअली में नहीं। और दूसरा एक बात और है कि ये जो पॉन आइसोलेटेड जैसा लग रहा है, हालांकि एफ फोर से सपोर्ट आ सकता है, लेकिन विदित ने ऑलरेडी जी फाइव करके एफ फोर का स्क्वायर कंट्रोल में ले लिया है, तो इसका मतलब यह है कि इस पॉन पर अटैक किया जा सकता है। और विदित ने उसी पे, तो विदित ने दो प्लान पे काम किया, इस पॉन पर अटैक किया ई फाइव के और क्वीन साइड से अपने पॉन्स को आगे लेकर के गए। अच्छा, तो इससे पहले जो मैच हुआ था उसमें एम वी एल ने क्या किया था, उन्होंने बी फोर खेला था और अपने क्वीन साइड के पॉन्स को पहले ही वो काफ़ी आगे ले जाकर के ब्लैक के पॉन्स को रिस्ट्रिक्ट करने का काम किया था, मैच ड्रॉ रहा था। इस मैच में रापोर्ट जो है वो नाइट ई टू खेलते हैं और क्वीन साइड के पॉन स्ट्रक्चर को अभी फ़िलहाल नहीं छेड़ते हैं, ठीक है। विदित यहाँ पे खेलते हैं किंग ई सेवन, रुक आता है D two, now bishop E six, ये इंपॉर्टेंट मूव है। रुक डी वन पे आता है और यहाँ पर विदित डिसाइड करते हैं, हालांकि मैं आपको ये बता दूं कि ये पॉन आप मारने जाओगे तो बी थ्री से बिशप ट्रैप हो सकता है, तो उसको लेकर के ध्यान रखना है कि वो पॉन मार नहीं रहा। ओके, सो यहाँ पर रुक ए डी एट आते हैं। विदित एंडगेम पे जाना चाहते हैं रुक एक्सचेंज करके, so rook into D eight, rook into D eight, rook into D eight, king into D eight और बी थ्री। नॉर्मली देखने में ऐसा लगता है कि ये मैच तो ड्रॉ हो जाएगा और अधिकतर इस तरह के मैच ड्रॉ हो जाते हैं, लेकिन जो मैंने आपको कॉन्सेप्ट बताया, विदित का कॉन्सेप्ट क्लियर था कि यहाँ पे उनके पास चार पॉन है और मतलब एक पॉन अप है वो बोर्ड के इस हिस्से में, और ये पॉन थोड़ा सा कमज़ोर है। अब देखिए आगे क्या होता है। विदित खेलते हैं नाइट एच फोर। आइडिया क्या है, नाइट को जी सिक्स से लाके ई फाइव को टारगेट करना है। तो अपोनेंट खेलता है यहाँ पे नाइट सी फाइव, विदित खेलते हैं bishop C eight, now knight D four. अभी आइडिया ये है कि जैसे विदित नाइट जी सिक्स आए तो ई सिक्स पुश किया यहाँ पर, क्यों? क्योंकि ई सिक्स को आगे बढ़ दिया, क्योंकि ई फाइव पे तो प्रोटेक्ट करने में दिक्कत हो सकती थी। तो F into E six, knight into E six, और अब विदित खेलते हैं यहाँ पर किंग ई सेवन, क्योंकि नाइट सी सेवन मारने जाएंगे तो बी डी सेवन से नाइट ट्रैप हो जाएगा।
तो नाइट वापस जाना पड़ा, किंग और ऊपर आता है। अब यहाँ पर विदित को पोजीशन में एक एडवांटेज, जो भले ये वीकनेस जो है वो ख़त्म हो गई, लेकिन एक एडवांटेज मिल रहा है। एडवांटेज ये है कि उनका किंग जो है वो थोड़ा सा ज़्यादा आगे है, ठीक है। अपोनेंट का किंग अभी बिल्कुल अंदर रखा हुआ है। उनके पास एक बिशप के बदले ए, मैं अपोनेंट के एक नाइट के बदले में बिशप है उनके पास, एक नाइट के बदले में तो नाइट है। और दूसरा, जब ये पॉन आगे आएंगे तो ये नाइट जो है इनको पीछे हटना पड़ेगा, मतलब कुछ टेम्पो लूज यहाँ पर करना पड़ेगा वाइट को। सो उन्होंने खेला नाइट डी फाइव, यहाँ पर विदित खेलते हैं नाइट डी फाइव और एक्सचेंज का ऑफर करते हैं। एक्सचेंज ऑफर करने में ये बिल्कुल सीधा लॉस हो सकता है क्योंकि किंग बहुत दूर है। Knight E one, so now B five, उन्होंने किया C three, so now A five, F three किया यहाँ पर किंग को लाने के लिए जगह बनाई, सो now B four. अभी आ, जो है यहाँ पर बिल्कुल अपोनेंट का जो स्ट्रक्चर था उसको ख़राब करने की तैयारी थी। यहाँ पर आ, मार के खेलते अगर तो ब्लैक के लिए ही जो है पोजीशन ज़्यादा अच्छी क्योंकि किंग एडवांस है। तो उन्होंने खेला किंग एफ टू, तो नाउ विदित खेलते हैं सी फाइव, now night जाता है डी सी टू, अब bishop F five, C into B four, C into B four, और अब जो उनका डबल पॉन का प्रॉब्लम था वो भी सॉल्व हो गया और अब ये पॉन आगे आने के लिए तैयार है। तो king E three, so now C five, H three किया यहाँ पर, तो now C four, pawn into C four, knight into C four, king D four, और यहाँ पर विदित खेलते हैं नाइट को वापस। और अभी आप देखिए किंग के लिए ज़्यादा जगह नहीं है कहीं भी अंदर जाने की, ठीक है, और स्क्वायर जो है वो अधिकतर आपके बंद हैं। अब इसमें ना एक बात रह गई थी कि यहाँ तो एक तो आप ये देखिए कि लाइट कलर का बिशप है और ये लाइट कलर पे पॉन रखा है, तो अगर ये पॉन मर गया तो फिर तो वैसे भी कॉर्नर का पॉन नाइट के लिए बहुत डेंजर होता है। तो एक तो वो यहाँ पर एक बात है जिसका ध्यान रखना था। दूसरा ये कि अगर ये पॉन कभी यहाँ तक पहुँच गया और बाद में ये पॉन सेक्रीफाइस कर दिया तो ये कॉर्नर का पॉन क्वीन हो सकता है। तो इस तरह की टैक्टिक्स ऑलरेडी एक्टिवेट हो चुकी थी बोर्ड पर। नाइट ए वन खेला उन्होंने ताकि बी थ्री के स्क्वायर को डिफेंड किया जा सके। सो नाइट से चेक दिया पहले, knight C six, king E three, A four. मतलब एक्चुअली मैं सच बोल रहा हूँ, ये गेम इतना क्लासी खेला गया है कि रिचर्ड रापोर्ट जो सत्ताईस सौ पचास के ऊपर के प्लेयर हैं, आप देखिए कि उन्होंने क्या क्या धमाल मचाए हुए हैं पिछले कुछ समय में, FIDE ग्रैंड प्री जीता हुआ है, वो स्ट्रगल कर रहे थे इस पूरे गेम में और स्ट्रगल ही करते रहे, कभी भी कमबैक करते नजर नहीं आए और पॉसिबल ही नहीं, होने ही नहीं दिया कमबैक यहाँ पे विदित ने एक भी बार। नाइट डी थ्री आए, so now king D five, king को एडवांस करना चालू किया, किंग डी टू गया, so now king C four, ये चेक आता है नाइट बी टू, तो किंग बी फाइव, ये बहुत इंपॉर्टेंट मूव था कि ताकि किंग जो है वो पॉन्स के पास पहुंच जाए। नाउ उन्होंने खेला knight C two, so A three, वही सेटअप तैयार हो गया। अभी नाइट जाता है डी थ्री और बिशप एच सेवन, अभी बिशप घूमेगा और अटैक करेगा ए टू पर, जी थ्री बिशप जी एट। और ये वो सेटअप था जिसको विदित इतनी देर से प्लान कर रहे थे। अब इसमें बहुत ही सिंपल है कि एक तो ए टू मर गया तो गेम खत्म है, कभी बी थ्री आ गया और ए टू निकल गया तो भी गेम खत्म हो जाएगा। तो उन्होंने खेला यहाँ पर knight C one, so now H five, H four, G H four, G H four. अभी अपोनेंट के पास एक पास्ट पॉन जरूर है, लेकिन वही प्रॉब्लम है कि बिशप और उस आ, की वजह से वो ज़्यादा इफेक्टिव नहीं है। दूसरा आ, उनके नाइट जो है वो काफ़ी फंसे हुए हैं पीछे, knight on the rim is dim, सबसे पीछे फंसे हुए थे। Knight E five, king E three आए, सो नाउ ना यहाँ पर किंग को एडवांस किया, नाइट डी फोर आए तो किंग सी थ्री पहुँच गया, एफ फोर तो यहाँ पर चेक दिए, knight G four, king E four, knight F six check, king E five, knight D seven check. वो नाइट को, वो किंग को जितना भी डाइवर्ट कर सकते हैं, और अभी नाइट जो है आगे चल के नाइट सी फाइव से उसको आगे जाना ही था। Knight C five, king E three, now king B two. अभी ए टू जो है वो फोर्सफुली जो है वो मर रहा है, उन्होंने हटा लिया फिर यहाँ से नाइट को, और यहाँ पर बिशप इंटू ए टू जाता है, नाइट सी सिक्स जाते हैं बी फोर पर अटैक करने के लिए। तो बिशप सी फोर यहाँ पर आप देख सकते हो गुड मूव है कि अगर आप नाइट बी फोर मारते भी हो तो भी उस नाइट बी फोर सॉरी यहाँ पर नाइट बी फोर मारने जाते भी हो तो अगर आपका एक नाइट भी एक्सचेंज हो गया तो भी गेम खत्म हो जाएगा। तो उन्होंने खेला knight B four, bishop E two, king E two, और उसके बाद किंग बी थ्री के बाद यहाँ पर रिज़ाइन करना पड़ गया क्योंकि नाइट कहीं भी हटेगा वो पॉन जो है अब रुकने वाला जो है वो नहीं है। तो एक शानदार मैच, ओपनिंग का चुनाव ज़बरदस्त है, जिस तरह से उन्हें पता है कि उनकी स्ट्रेंथ क्या है, तो वो एक अच्छी बात। ओपनिंग की तैयारी एक बार फिर से नज़र आती है। बिशप ई सेवन को अच्छे से तैयार करके आए थे, और फिर सिर्फ एक गलती यहाँ पर मुझे लगता है नाइट ई टू जो बेसिकली हुई, और एक ही मैच खेला गया था तो ये नॉर्मल है होना। और उसके बाद विदित ने जो है कमाल की अप्रोच रखी, दोनों रुक को एक्सचेंज किया, और उसके बाद मतलब जैसा ऐसा लग रहा है कि जैसे ब्लैक, अगर आप मैच देखोगे तो आपको ऐसा लग रहा है जैसे शुरू से जैसे वाइट हार ही रहा है, जबकि इतना आसान जो है वो जो लग रहा है वो इसलिए क्योंकि विदित ने काफ़ी शानदार चेस खेला है। तो चलिए, ये भारतीय शतरंज के लिए अच्छी बात है कि युवा खिलाड़ियों में अगर हम बात करें, जो बहुत ही युवा टीनेजर की हम बात करें, वो तो अच्छा कर ही रहे हैं। जो हमारा युवा प्लेयर है विदित गुजराती, जो कि इस महीने 24 तारीख को 27 साल के हो जाएंगे, वो भी एक बार अपने लय में जो है वापस लौटते हुए। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। देखते रहिए ChessBase India. ChessBase India के लिए मैं niklesh jain, जय हिंद दोस्तों।